नमस्कार व्यूअर्स, स्वागत है मेरे चैनल में। आज का वार्ता फोकस्ड है जेमस्टोन नीलम ब्लू सफ़ायर पहनने से क्या क्या लाभ और भाग्य में कैसा परिवर्तन आ सकता है। मैं बता दूं व्यूअर्स, रत्नों में नीलम यानी कि ब्लू सफ़ायर को सबसे प्रभावी, इफेक्टिव और सबसे तेज जल्दी असर करने वाला रत्न जेमस्टोन माना जाता है। कहते हैं कि यदि भाग्य कहीं पर भी साथ ना दे तो व्यक्ति को एक बार ब्लू सफ़ायर यानी कि नीलम जरूर ट्राई करना चाहिए, अगर सूट करता है तो। मैं बता दूं व्यूअर्स, नीलम रत्न धारण वालों के लिए यह धन में लाभ, समस्या का समाधान, अप्रत्याशित लाभ आदि के साथ तुरंत प्रभाव दिखाता है। कोई भी रत्न इतना फास्ट रिजल्ट्स नहीं देता जितना कि नीलम जेमस्टोन देता है। वैदिक ज्योतिष के अनुसार व्यूअर्स, नीलम शनि का रत्न है। शनि एक दैत्य ग्रह है और शनि की अवधि एक व्यक्ति के जीवन को बना या खराब कर सकती है। नीलम धारण करने की सलाह सावधानी के साथ किया जाना चाहिए। बिना सलाह के नीलम पहनने से कई बार कई समस्याएं भी उत्पन्न हो सकती है, परंतु अगर नीलम सूट करता है, कहते हैं यह व्यक्ति को मिलियनेयर तक बना सकता है, सारे रुके हुए काम करवा सकता है, रंक से राजा बना सकता है। आज देश दुनिया के बहुत सक्सेसफुल लोगों के हाथों में आप नीलम देख सकते हैं। व्यूअर्स, नीलम पहनने के फायदे हैं। ये सबसे तेज असर, इम्पैक्ट करने वाला जेमस्टोन है। इसका बहुत तेज प्रभाव आपको महसूस होगा। ये पहनते ही बहुत शॉर्टेस्ट टाइम में आपको धन, शुभकामनाएं, प्रमोशन, अपॉर्चुनिटीज, बिजनेस गेन मिलना शुरू हो जाएगा। यदि नीलम अच्छे क्वालिटी का और प्योर है तो आश्चर्यजनक परिणाम देखने को मिलेंगे। एनर्जी, ऊर्जा और निराशा समाप्त हो जाएगा। हर जगह आपको पॉजिटिव एनर्जी मिलेगी और सक्सेस को पाते हुए नजर आओगे।
व्यूअर्स, नीलम स्टोन एक उच्च सुरक्षात्मक रत्न है। ये दुश्मन, बुरी नज़र, ईर्ष्या आदि से सुरक्षा प्रदान करता है। ये पाचन में सुधार करता है, सुस्ती को दूर करता है और फोकस और एकाग्रता को बेहतर बनाए रखता है। कहते हैं कि हेल्थ के दृष्टिकोण से भी कई बीमारियों का शमन नीलम करता है। इंद्रियों को शांत रखता है, मन को शांत रखता है, धैर्य को बनाकर रखता है। व्यूअर्स, ये कुंडली में नकारात्मकता को समाप्त करता है। अज्ञात भय या विषम परिस्थितियों से जूझने की ताकत ये प्रदान करता है। नीलम का धन पर सीधा प्रभाव पड़ता है। ये फाइनेंस में सकारात्मक वृद्धि प्रदान करता है और इनकम के कई स्रोत प्रदान करने का आशीर्वाद प्रदान करता है। ये नेम, फेम, प्रतिष्ठा बहुतियात मात्रा में व्यक्ति को देना शुरू करता है। इसके अलावा ये कानून क्षेत्र में व्यक्तियों के लिए बहुत अच्छा रत्न माना जाता है। जैसे मजिस्ट्रेट, कानून प्रैक्टिशनर्स, उनको पेशे में बहुत ज़्यादा सफलता प्रदान करता है। अधिकतर सेलिब्रिटीज़ के हाथों में आप नीलम देख सकते हैं। व्यूअर्स, जब भाग्य साथ ना दे, कहते हैं कि एक बार नीलम जरूर ट्राई करके देखना चाहिए। हमारे जीवन में 9 रत्नों का बहुत महत्व है। इनके धारण करने से हम अपने भाग्य के रास्ते की बाधा को काफ़ी हद तक दूर करने में सक्षम हो सकते हैं। हमारी जन्म राशि और लग्न अपने अंदर सभी तरह के गुण दोषों के लिए को लिए हुए हैं, जैसे आयु से संबंधित, स्वास्थ्य से संबंधित, इन सब धन से संबंधित, इन सब चीज़ों का समावेश हमारी कुंडली में है। इस संसार में आकर हमें कितना धन, सुख, शांति, यश मिलेगा। यदि ग्रह कमज़ोर हैं तो हमें वो ये सब चीज़ें प्रदान नहीं करेंगे। इन सभी व्यापक बातों को ध्यान में रखते हुए हमें राशि लग्न से संबंधित रत्न धारण करना चाहिए। राशि से संबंधित रत्नों को मुख्य रत्न कहते हैं। कुछ रत्न व्यूअर्स ऐसे हैं जो हमारे कष्टों का निवारण करते हैं और कुछ रत्न ऐसे हैं जो हमें कष्ट पहुंचाते हैं। ये जान लेना अति आवश्यक है कि आप जिस रत्नों को धारण करने जा रहे हैं कहीं वो आपके लिए कष्टकारी तो नहीं होगा। हम आपको सभी 12 राशियों लग्न के बारे में हमें ये जान लेना बहुत ज़रूरी होता है कि कौन व्यक्ति अपने राशि व लग्न के अनुसार कौन कौन सा रत्न धारण करे जिससे उसको अधिक से अधिक लाभ प्राप्त हो।
व्यूअर्स, नीलम किन राशि वालों को पहनना चाहिए इसके बारे में आपको बता दूं ज्योतिषीय दृष्टिकोण से। मेष राशि, इस राशि के लोग शनि की दशा में नीलम यानी कि ब्लू सफायर जेमस्टोन धारण कर सकते हैं। इस राशि के लिए शनि लाभदायक हो सकता है। अपनी दशा में इसका रत्न धारण करने से लाभ में वृद्धि होगी। राज्य से संबंधित लोगों से मेलजोल लाभकारी सिद्ध होगा। भवन तथा जमीन का लाभ होगा। वायु संबंधित रोगों से बचाव होगा। टांगों को बल मिलेगा। वृष राशि, इस राशि वालों को शनि रत्न नीलम शुभ फलदायक होगा। ये रत्न धारण करने से धन, मान और भाग्य की वृद्धि होती है। छोटी भाई की आयु में वृद्धि करेगा। पिता की आयु और स्वास्थ्य में वृद्धि करेगा। आपको स्नायु को मजबूत करेगा। राज्य से कृपा प्रदान होगी। उच्च अधिकारियों से लाभ प्रदान करवाएगा। इस राशि वाले हीरा के साथ भी नीलम धारण कर सकते हैं। बहुत लाभदायक और बहुत मांगलिक फल देगा। मिथुन राशि, व्यूअर्स, इस राशि के लोग भी नीलम धारण कर सकते हैं। वो भी शनि की दशा में धन और भाग्य में वृद्धि करेगा तथा धर्म में रुचि उत्पन्न करेगा। कर्क राशि, इस राशि वालों के लिए शनि अशुभ ग्रह है। इसका रत्न कदापि धारण नहीं करना चाहिए। आयु को क्षीण करेगा। धन के क्षेत्र में कष्ट तथा हानि देगा। साझेदारी के कार्यों में दुखदाई होगा। पति पत्नी में अलगाव पैदा करेगा। पति या पत्नी के लिए कष्टकारी भी सिद्ध हो सकता है। सिंह राशि, व्यूअर्स, इस राशि के लोगों को नीलम रत्न नहीं धारण करना चाहिए, क्योंकि इस धारण करने से शत्रु सिर उठाएंगे। धन की कमी रहेगी। पति या पत्नी की आयु के लिए कष्टकारी होगा। पीठ तथा आंतड़ियों से संबंधित रोग उत्पन्न होंगे। कन्या राशि, इस राशि वालों को नीलम रत्न धारण करने के लिए ज्योतिष से परामर्श लेना अति आवश्यक है। यदि नीलम धारण करेंगे तो स्वास्थ्य की हानि होगी और बच्चों से वैमनस्यता बढ़ेगी। शत्रु हावी होंगे। पेट से संबंधित रोग हो सकते हैं। तुला राशि, इस राशि वालों के लिए शनि राजयोग कारक है। नीलम रत्न धारण करने से धन, पदवी, सुख, सभी प्रकार की समृद्धि वृद्धि प्राप्त होगी। निम्न स्तर के लोगों से प्यार प्राप्त होगा। आयु तथा स्वास्थ्य में वृद्धि करेगा। माता को धनादि की प्राप्ति होगी और पिता का स्वास्थ्य व धन ठीक रखेगा। वृश्चिक राशि, व्यूअर्स, इस राशि के लोग शनि की दशा में परामर्श के द्वारा नीलम धारण कर सकते हैं, परंतु नीलम धन की विशेष वृद्धि नहीं करेगा, लेकिन भूमि में वृद्धि होगी। मित्रों से लाभ हो सकता है। छोटी बहनों और भाइयों को सुख तथा धन प्राप्त हो सकता है। धनु राशि, इस राशि के लोगों को नीलम रत्न धारण करना शुभकारी नहीं होगा। बहन भाइयों की आयु को क्षीण करेगा तथा शत्रु अधिक पैदा होगा। मकर राशि, इस राशि के लोगों के लिए नीलम रत्न धारण करना अत्यंत शुभ होगा। इनके स्वास्थ्य, धन, आयु, विद्या वृद्धि करेगा। वाणी में सुधार होगा। टांगों के रोगों का शमन होगा। वायु से उत्पन्न रोगों को दूर करेगा। कुंभ राशि, व्यूअर्स, इस राशि के लोग नीलम धारण कर लाभ उठा सकते हैं। धन में वृद्धि करेगा। आंखों के दोष का शमन होगा। व्यय को कम करेगा। स्नायुओं को बल देगा। टांगों तथा पांवों को भी बल देगा। पुत्र की आय में वृद्धि करेगा। पुत्र का भाग्य बढ़ाएगा। मीन राशि, मीन राशि के लिए नीलम धारण करना एक प्रकार का सौभाग्य ही कहूँगा मैं। इससे उनको कई प्रकार के लाभ भी देखने को मिलेगा। वे नीलम किसी ज्योतिष से सलाह लेकर पहन सकते हैं। पहनने से पहले उसकी परीक्षण करा लेना बहुत सही रहता है। धन्यवाद व्यूअर्स, एक और वार्ता के साथ आपसे फिर से मुलाकात होगी। आशा करता हूँ आज की वार्ता आपकी लाभदायक सिद्ध होगी। धन्यवाद, फिर से मुलाकात होगी। बाय।
हरि ओम, हरि ओम। मनोजवं मारुततुल्यवेगं जितेन्द्रियं बुद्धिमतां वरिष्ठं वातात्मजं वानरयूथमुख्यं श्रीरामदूतं शरणं प्रपद्ये। जय बजरंगबली।
जय बजरंग बली हनुमान है, महावीर करो कल्याण। हे महावीर करो कल्याण, हे महावीर करो कल्याण, हे महावीर करो कल्याण।